से दोस्तों मैं बात करने वाला हूं, Finance Act के बारे में, इस Finance Act के अंदर CJST Act में जो amendment हुई यह उसके बारे में बात करेंगे, यहां पर जो amendment है, Section 16 के अंदर amendment है, जो कि Input as Credit से related amendment है, तो यहां पर देश सकते हैं, Finance Act का Section 109, जहां पर Section 16 के अंदर amendment कर दी गई है, क्या amendment कर दी गई है, Section 16 क्या बोलता है, Section 16 जो है Input as Credit से related, जो conditions है और जो eligibility है, उसके बारे में बात करता है, तो यहां पर क्या amendment किया गया है, यहां पर Section 16 के अंदर Section 2 के Close A के बाद, यह दूसरा Close Insert किया गया है Close AA, जहां पर यह बोलते हैं कि जो details है Invoices के यह debit note के राफर्ड है Close A के अंदर Supplier के दौरा Furnace होना चाहिए statement में, कौन सी statement में, object supply की जो statement है उसके अंदर होनी चाहिए, तो सबसे पहले क्या करते हैं Close A पर आते हैं, Inputs Credit से Related Section है Section 16 जो कि Alisability and Condition के बारे में बात करता है, Inputs Credit को लेने से पहले जो Alisability है ने Condition है वो Fulfill होने चाहिए, तो Section 16 का Subsection 2 का Close A यह बोलता है कि परसन जो है Inputs Credit नहीं ले सकता अगर उसके पास जो supply उसने Receive कर रही है Goods and Services के यह दोनों की जब तक उसके पास उस supply का Invoice Tax Invoice या Debit Note ना हो जो Supplier ने Issue किया है इस Act के हिसाब से और जो Other Tax Paying Document है वो ना हो तब तक वो Inputs Credit को नहीं ले पाएगा तो दोस्तों यह है Section 16 का Subsection 2 का Close A जो यह बोलता है कि बिना Document के आप Inputs Credit को नहीं ले सकते हैं मतलब कि जो भी आपने Supply Receive करी Supplier से Goods and Services की उसका आपके पास Proper Document हो, Proper Tax Invoice हो या Debit Note हो जो की Supplier ने Act के हिसाब से Issue किया है या कोई Other Tax Paying Document हो मतलब कि जो आपके पास Invoice है Tax Invoice जो आपने Supply Receive करी है Goods and Services के या Debit Note है उसके बेसिस पे ही आप Inputs Credit को अले सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ कि जब आप 2 यह देखते हैं या 2 भी देखते हैं उसमें अगर किसी और Party का Invoice आ रहा है आपके पास और Actual में आपने Supply Receive नहीं करी है Services या Goods नहीं लिया है और आपके पास Tax Invoice भी नहीं है उसका तो आप उस तरह के ITC को आप JST या 3B में क्लेम नहीं कर सकते हैं क्या 2B में Extra Invoice तो नहीं आ रहा या Unrelated Party का Invoice तो नहीं आ रहा जो आपसे Related नहीं है किसी ने Return फाइल करते वक्त अज यह सी नमर गलत कर दिया हो तो ऐसे Input As Credit को आप नहीं ले सकते हैं तो आपको 2B का Reconciliation करना जरूरी है मतलब की Input As Credit को लेने के लिए आपके पास A Document होना चाहिए अभी चलते हैं Finance Act की तरफ जहां पे Section 16 का Subsection 2 Close A के बाद जो नया Close Double A Insert कर दिया गया उसके बारे मैं समझ लेते हैं तो दोस्तों यहां पे यहीं बोलते हैं Close A के अंदर की की Close A में बताया गया है वो Supplier के दोरा फर्निस होना चाहिए आटवर्ड सप्लाई के अंदर और recipient को Communicate होना चाहिए Under Section 37 के इसाब से मतलब Supplier जो है अपनी GSTR 1 के अंदर उस तरह के recipient जो है Input As Credit को ले सकता है तो दोस्तों देखो बात बड़ी सिंपल है सीदी सीदी भादा में मैं बात करता हूं कि आप Input As Credit उन Invoices का यह debit note का ले सकते हैं जो actual में आपके पास invoice है document है आपके पास tax invoice है यह debit note है और सामने वाले person ने अपनी GSTR 1 के अंदर दिखाया है और वो auto reflect होके आपके GSTR 2A या 2B में आ रहा है ठीक है जिस मन्त की 3B को file कर रहे है उस मन्त की 2B में आएगा तो आपको automatic मिल जाएगा ठीक है उसके अलावा अगर कोई input as credit extra आ रहा है तो आपको उस input as credit को अपनी 3B से अलग कर देना होगा क्योंकि 3B के अंदर automatic ITC आता है तो इस बात का बहुत खास ध्यान रखें कि unrelated party का invoice है और आपके पास उसका document नहीं है और अगर आपने उसका ITC ले लिया बात में कभी department से notice आता है या कभी आपकी books को checking की जाती है और invoice नहीं मिलता उसका तो बात में आपको भारी penalty भार नहीं पढ़ सकती है अगर आप लोग को या रूस को follow नहीं करते हैं तो दोस्तों यह था एक कमाल का update जो मैं आपके सामने लिखाया वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं thank you so much जाहिंद अवन्दे मात्रम